लेकिन मुझे हैरानी इस बात की हुई कि Doordarshan को लेकर के वो dhruv rathee इतना सफेद झूठ बोल रहा है। मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में the youth नाम की वेबसाइट चलाने वाले मेरे एक युवा मित्र मृत्युंजय ने पिछले दिनों मुझे एक वीडियो भेजी और वीडियो भेजने के साथ मृत्युंजय ने मुझसे कहा कि आप इस वीडियो को देखिए और देखकर बताइए क्या ये वीडियो सच है और अगर सच नहीं है तो क्या आप इसका फैक्ट चेक कर सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो Doordarshan को लेकर के थी और इसीलिए मृत्युंजय ने मुझसे इसका फैक्ट चेक कराने की जरूरत समझी। और आप जानते हैं कि मुझे Doordarshan में 22 साल हो गए हैं, इसलिए मृत्युंजय को लगा कि शायद इस वीडियो को लेकर के जो सही तथ्य हैं वो मैं इसको शायद बता पाऊंगा ठीक से, तो इसलिए मृत्युंजय ने मुझे वो वीडियो भेजी। और ये वीडियो और किसी की नहीं, dhruv rathee की है। और मैंने पिछली बार भी आपको पिछले वीडियो में बताया था कि dhruv rathee का एक और झूठ जो है मैं अगले वीडियो में इसका खुलासा करूंगा। तो ये इसी वीडियो के संदर्भ में मैं कह रहा था जो मुझे मृत्युंजय ने भेजी। जब मृत्युंजय ने जो वीडियो भेजी, जब मैंने इसको देखा तो मुझे थोड़ी हैरानी भी हुई और थोड़ी परेशानी भी हुई। हैरानी इसलिए हुई कि मुझे लगा कि जिस तरह से elvish Yadav ने अपने वीडियो में खुलासा किया था, जो एक dhruv rathee को लेकर एक खुलासा किया था कि dhruv rathee के पास एक बड़ी टीम है और एक vijeta Dahiya नाम का एक, एक, एक व्यक्ति है जो बॉलीवुड में फिल्मों के लिए काम करता है और ऐसे कई लोग हैं जो उसकी टीम में है और vijeta Dahiya इसके लिए रिसर्च करता है dhruv rathee के लिए और vijeta Dahiya ही dhruv rathee की स्क्रिप्ट लिखता है। तो फिल्म स्क्रिप्ट होती है dhruv rathee की, तो इसलिए vijeta Dahiya लिखता है। इसका, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। तो मुझे हैरानी इस बात की हुई कि भाई ये vijeta Dahiya या जो लोग भी dhruv rathee की टीम, बड़ी टीम होगी क्योंकि काफी उसको फंडिंग होती है विदेशों से, तो ये सब लोग जो रिसर्च करते हैं, इनकी रिसर्च इतनी कच्ची कैसे हो सकती है? ये लोग रिसर्च जो है इस तरह की इतनी उथली रिसर्च जिसमें इनको डेप्थ नहीं है, जिसमें उनको नॉलेज नहीं है, जो ये लोग इस तरह की रिसर्च कैसे कर सकते हैं? तो पहला तो खुला, पहला तो मुझे हैरानी इस बात पे हुई। लेकिन फिर मुझे लगा कि भाई ये vijeta Dahiya और dhruv rathee जो है बड़े फिल्मी किस्म के लोग हैं और बॉलीवुड के लिए भी काम करते हैं, तो इसलिए इसलिए बॉलीवुड की तरह से एक कहानी लिख दी होगी जिसका सच से कुछ लेना देना नहीं है। फिर मुझे परेशानी ये हुई कि ये सीधा सीधा झूठ बोल रहा है, ये सफा झूठ है, सफेद झूठ है। और इसीलिए आज मैं इस झूठ का खुलासा करना चाहता हूं। इसलिए करना चाहता हूं क्योंकि मुझे मुझे नहीं मालूम dhruv rathee की मैंने वीडियो सारी देखी नहीं है, ये कुछ कुछ हिस्से कोई भेज देता है इस तरह के टुकड़े टुकड़े, वो जरूर नजर पड़ जाती है। तो मैंने पिछली बार भी बताया था कि उसके वैसे भी बहुत सारे जो झूठ हैं, जो अधकचरे उसके उसके जो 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 पूरी वीडियोज हैं, अधकचरा जो ज्ञान है, जो वो किस तरह से आधा अधूरा जो फैक्ट दिखाता है, उसको लेकर कई सारी चीजें लोग लिखते हैं, बोलते हैं। लेकिन मुझे हैरानी इस बात की हुई कि Doordarshan को लेकर के वो dhruv rathee इतना सफेद झूठ बोल रहा है। क्या है ये, पहले इस वीडियो को देखिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से dhruv rathee ने इसमें सफेद झूठ बोला है, लोगों को गलत जानकारी दी है, लोगों के सामने झूठ रखा है। देखिए जरा वीडियो।
एक समय हुआ करता था देश में जब Doordarshan पर रूलिंग पार्टी और ऑपोजिशन पार्टी के पॉलिटिशियंस इलेक्शन की डिबेट करते थे न्यूज चैनल पर साथ में बैठकर। दोनों को अपनी बात रखने का अधिकार था। क्या आज के दिन Doordarshan ऐसा कर सकता है? एक समय हुआ करता था देश में जब Doordarshan पर रूलिंग पार्टी और ऑपोजिशन पार्टी के पॉलिटिशियंस इलेक्शन की डिबेट करते थे न्यूज चैनल पर साथ में बैठकर। दोनों को अपनी बात रखने का अधिकार था। क्या आज के दिन Doordarshan ऐसा कर सकता है?
तो ये dhruv rathee, माफ कीजिएगा, dhruv rathee जो है वो इस वीडियो में क्या कह रहा है, वो कह रहा है एक समय हुआ करता था जब रूलिंग पार्टी और अपोजिशन पार्टी के नेता साथ बैठकर डिबेट करते थे, आज Doordarshan ऐसा कर सकता है क्या? अरे भाई साहब, मुझे जानकारी दीजिए, Doordarshan में कब जो है इस तरह की डिबेट होती थी, और क्या ऐसी डिबेट congress के समय में होती थी dhruv rathee जी? और क्या ये डिबेट जो है congress ने शुरू करी Doordarshan पर? और आज आपने कहा कि आज Doordarshan कैसा कर सकता है, तो भाई साहब पहले अपनी जानकारी दुरुस्त कर लीजिए, कुछ जानकारी हासिल कर लीजिए, कुछ लिख पढ़ लीजिए आपके ही शब्दों के अनुसार। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से मत चलिए, और एजुकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है, थोड़ा सा एजुकेशन लेकर के कुछ लिख पढ़ लेते, उसके बाद Doordarshan पर इस तरह का वीडियो बनाते। अब मैं आपको सच बताने जा रहा हूं, ये जो dhruv rathee ने इस वीडियो में कहा ना कि पहले जो है ऐसी डिबेट होती थी ऐसे Doordarshan में जहां सत्ता पक्ष और विपक्ष बैठते थे, तो भाई साहब आपकी मैं जानकारी के लिए, आप सब लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, मैं बार बार ये बात बताता हूं, लोगों को भी याद दिलाता हूं, आप भूल गए होंगे rajiv Gandhi जो हारे थे चुनाव, उसमें उनकी हार की जो वजह थी, rajiv Gandhi जब चुनाव हारे थे वीपी सिंह से, तो उनके हार की जो कई सारी वजह थी, तीन चार वजह जो बड़ी वजह थी, उसमें बोफोर्स घोटाला था, बाकी सब चीजें थी। उसमें एक जो कारण था rajiv Gandhi की चुनावी में हार का, वो Doordarshan का मिसयूज करना था। जो प्रचार का जो पूरा है ना Doordarshan, उसका मिसयूज करना था। क्यों मिसयूज करना था? क्योंकि उस वक्त आपको अगर याद हो, या अगर आप उस वक्त जो है छोटे थे या उस वक्त पैदा नहीं हुए थे, तो अपने परिवार में लोगों से पूछिएगा, Doordarshan को उस वक्त राजीव दर्शन कहा जाता था, क्योंकि उस पर जो 90% कंटेंट आता था, समाचारों का 90% हिस्सा rajiv Gandhi के ऊपर होता था। और rajiv Gandhi के समाचार ही नहीं बल्कि rajiv Gandhi इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, घंटों घंटों उनके लंबे लंबे कार्यक्रम दिखाए जाते थे, तो इसीलिए उसको राजीव दर्शन कहा जाता था। वैसे आपको यह भी बता दूं कि राजीव दर्शन से पहले इसी Doordarshan को इंदिरा दर्शन भी कहा जाता था।
क्योंकि indira Gandhi को लगातार दिखाया जाता था। तो इंदिरा दर्शन कहा जाता था, राजीव दर्शन कहा जाता था। और भाई साहब कोई डिबेट नहीं होती थी जहां सत्ता पक्ष और विपक्ष को बुलाया जाता था, कोई डिबेट नहीं होती थी। ये बात मैं पहले भी बता चुका हूं, एक बार फिर आपको बता रहा हूं। सिर्फ चुनाव के दिनों में, फिर से गौर से सुनिएगा, सिर्फ चुनाव के दिनों में सत्ता पक्ष और विपक्ष को बराबर का Doordarshan पर टाइम दिया जाता था। वो इसलिए, और आज भी ऐसा होता है, वो इसलिए क्योंकि चुनाव के दिनों में जो Doordarshan है उसकी मॉनिटरिंग chunav ayog के हाथ में होती है। आदर्श आचार संहिता लग चुकी होती है, तो फिर chunav ayog की मॉनिटरिंग Doordarshan पर भी होती है और Doordarshan में सभी पॉलिटिकल पार्टियों को इक्वल, लगभग लगभग बराबर टाइम देना होता है। तो इसलिए जो है चुनाव के दिनों में पहले भी विपक्ष को समय मिलता था, अब भी मिलता है। लेकिन इसके अलावा सत्ता पक्ष और विपक्ष बैठ करके कभी डिबेट नहीं करते थे। ये सरासर झूठ है। और आपको एक बात बताता हूं, ये जो Doordarshan पर जो विपक्ष को बुलाकर ये जो चुनाव के जिन जिन दिनों की बात कर रहे हैं ना, कि जिन दिनों में मान लो अगर कभी सत्ता पक्ष और विपक्ष को बुलाया जाता था, तो वो वीपी सिंह की सरकार थी उन्नीस सौ नवासी नब्बे में जब वीपी सिंह की सरकार आई और उसके बाद की जो सरकारें थी, उस समय बाकायदा Doordarshan पर एक चंक होता था चुनाव में, जिसको prannoy roy एनडीटीवी जिसको होस्ट करते थे, और उस प्रोग्राम के अंदर सभी को बुलाया जाता था। और उस प्रोग्राम के अंदर Doordarshan में बड़े-बड़े लोग आते थे। उस वक्त atal bihari Vajpayee, डॉक्टर मनमोहन सिंह, ram vilas paswan और माधवराव सिंधिया, ऐसी तमाम बड़ी-बड़ी हस्तियां आती थी। क्योंकि उस समय जो ये जो चंक है ना, वो Doordarshan नहीं करता था, बल्कि Doordarshan ने इसको आउटसोर्स कर रखा था। और उसमें नलिनी सिंह, उसमें prannoy roy जैसे लोग जो हैं वो उन वो प्रोग्रामिंग करते थे। और वहीं से आपको बता दूं, Doordarshan में यह भी आरोप लगा था कि वहीं से Doordarshan की मशीनें, Doordarshan का जो सब संसाधन थे, वो एनडीटीवी को बेचने की शुरुआत हुई थी। एनडीटीवी ने वहीं से जो है पैसा जो है सरकारी संपत्ति का खींच करके अपना पूरा चैनल prannoy roy ने खड़ा किया, ये वहीं से लगा था। लेकिन ये जो दौर था वो 89-90 का दौर था जब इस तरह का होता था। और उसके बाद से 89-90 के बाद से जो अलग-अलग सरकारें आई, उसमें congress की सिर्फ एक सरकार थी और वो भी गांधी परिवार नहीं था। वो जो सरकारें हैं उस वक्त चंद्रशेखर थे और फिर उसके बाद पीवी नरसिंह राव आए, जाहिर सी बात है गांधी परिवार उसमें नहीं था, आई के गुजराल आए और उसके बाद atal bihari Vajpayee आए। तब उस वक्त जो है Doordarshan थोड़ी थोड़ी सांस लेने लगा था और Doordarshan में थोड़ी थोड़ी स्वायत्तता आ गई थी, क्योंकि rajiv Gandhi की सरकार ही गई थी, इसलिए क्योंकि rajiv Gandhi को यह कहा था कि वो वो लगातार जो है Doordarshan का उन्होंने राजीव दर्शन बना दिया। तो इस तरह से Doordarshan में थोड़ा थोड़ा जो है वो इस तरह का खुलापन आया था।
ये आपकी जानकारी के लिए। लेकिन Doordarshan में असली खुलापन, और ये जो dhruv rathee जो कह रहा है ना कि सत्ता पक्ष और विपक्ष जो है अब बहस करते हैं, तो भाई साहब अब बहस कर सकते नहीं है, अब ही बहस करते हैं। ये सुन लीजिए आप, ये जो आप कह रहे हैं ना अपने अप, अप, अपने वीडियो में कि क्या अब Doordarshan पर ऐसा हो सकता है कि सत्ता पक्ष और विपक्ष बहस कर सकते हैं, तो भाई साहब Doordarshan पर अब ही ऐसा होता है। और इसकी शुरुआत कब हुई ये भी आपको बता दूं मैं। इसकी शुरुआत साल 2016 में हुई, जब दो टूक, जिसको मैं होस्ट करता हूं, दो टूक नाम से प्रोग्राम हमने डीडी पर शुरू किया। उसके पहले, और मैं बार बार ये कहता हूं, आप जाइएगा फैक्ट चेक कीजिएगा, दो टूक के शुरू होने से पहले 2016 में, और किसकी सरकार थी 2016 में? उन्हीं नरेंद्र मोदी की सरकार जिनको dhruv rathee जैसे लोग जो है तानाशाह कहते हैं। तो 2016 में Doordarshan पर वास्तव में डिबेट शुरू हुई जिसमें विपक्ष को बुलाना शुरू किया गया। उसके पहले Doordarshan पर विपक्ष को बुला करके डेली डिबेट हो ऐसा कोई कार्यक्रम नहीं था, कोई कार्यक्रम नहीं था। मैं फिर कह रहा हूं, सिर्फ चुनाव के दिनों में बुलाया जाता था। चुनाव के दिनों के इतर Doordarshan में कभी भी विपक्ष को बुला करके डिबेट करने की परंपरा नहीं थी। हां, एक छोटा सा समय था, क्योंकि हो सकता है जब मैं कह रहा हूं तो कोई पुरानी कोई एक क्लिप निकाल कर लाए, तो मैं आपको यह भी बता दूं, आप वो ऐसी क्लिप निकाल सकते हैं। एक छोटा सा समय था जब मनीष तिवारी आईएनबी मिनिस्टर थे और वो यूपीए की सरकार थी, इसमें कोई दो राय नहीं, यूपीए टू जब थी, उस वक्त मनीष तिवारी जब आईएनबी मिनिस्टर थे तो थोड़ा सा जो है खुलापन लाने की कोशिश हुई थी, और उस वक्त यह हुआ था कि हां विपक्ष को भी बुलाया जाए। और यह करीब बात मुझे लगता है शायद 2013 के आसपास की बात है। और ये प्रयोग जो है शुरू हुआ, और अगर आप इसके बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो मेरी किताब Modi versus Khan market gang में आप पढ़ सकते हैं। तो वो छोटा सा प्रयोग शुरू हुआ, लेकिन उस प्रयोग के दौरान में एक दिन bjp के किसी प्रवक्ता ने सोनिया गांधी जी को लेकर कुछ बोल दिया और उसके अगले दिन ही वो परंपरा को बंद कर दिया गया कि विपक्ष को अब नहीं बुलाना है। सोनिया गांधी जी के ऊपर कैसे कह सकते हैं, तो वो परंपरा बंद हो गई। लेकिन 2016 में नरेंद्र मोदी जब सत्ता में थे, उस वक्त अरुण जेटली जब आईएनबी मिनिस्टर थे, उस वक्त दो टूक नाम से प्रोग्राम शुरू हुआ जिसमें विपक्ष को लगातार निरंतर बुलाने की शुरुआत हुई। और वो शुरुआत जो हुई वो आज तक चल रही है। न सिर्फ अब विपक्ष को बुलाते हैं सिर्फ दो टूक में, बल्कि ऐसे कई घंटों में, मतलब जहां भी कहीं पॉलिटिकल प्रोग्राम होते हैं, पॉलिटिकल प्रोग्रामिंग होती है, पॉलिटिकल डिबेट होता है, वहां पर विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों को बुलाया जाता है। और इस तरह के जो डेली डिबेट के प्रोग्राम है, एक नहीं तीन घंटे के डेली डिबेट के प्रोग्राम है जहां विपक्ष को बुलाया जाता है। और अभी सोचिए, नीट पर जिसमें सरकार जो है एक तरह से कह सकता हूं बुरी तरह से घिरी हुई है, नीट को लेकर और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को लेकर, इस पर भी हमने डिबेट करी, मैंने खुद डिबेट करी और इसमें विपक्ष को बुलाया, विपक्ष को सरकार पर हमला करने का मौका दिया। और यह खुलापन जो Doordarshan में आया है ये नरेंद्र मोदी के समय में आया है। और मैं आपको यह भी बता दूं, इसका भी मैंने विस्तार से खुलासा कई बार किया कि हमारे प्रोग्राम में, मेरे खुद के प्रोग्राम में जो विपक्षी आते हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के क्या कुछ नहीं बोलकर जाते, लेकिन उसके बावजूद हमने किसी विपक्ष वाले को बुलाना बंद नहीं किया, उसके बावजूद हमने जो है वो प्रोग्राम बंद नहीं किया, क्योंकि ये आजादी नरेंद्र मोदी ने हमें दी है। ये बात ध्यान रखिए। तो नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं, उनको भी आज Doordarshan पर आकर उनके खिलाफ बोलने की भी पूरी आजादी है। लेकिन यूपीए सरकार के दौर में सोनिया गांधी जो प्रधानमंत्री नहीं थी, सिर्फ यूपीए की चेयरपर्सन थी, उनके खिलाफ बोलने पर भी विपक्ष की आवाज बंद कर दी गई थी, गला दबा दिया गया था। और आप इस तरह की झूठी बात करते हैं। तो इसलिए मुझे लगा, मृत्युंजय ने ये जो मुझे जानकारी भेजी थी, मुझे लगा इसका फैक्ट चेक करना चाहिए। और ये जो ये जो dhruv rathee, माफ कीजिएगा, dhruv rathee नाम का जो व्यक्ति है, ये जो लगातार झूठ पे झूठ बोल रहा है, झूठ पे झूठ बोल रहा है और झूठ बोल करके भारत की युवा पीढ़ी को बरगला रहा है, मुझे लगा कि एक पत्रकार होने के नाते मेरी भी जिम्मेदारी है, इतनी जिम्मेदारी तो है ही कि Doordarshan को लेकर इसने जो झूठ बोला वो उसका सच मैं आपके सामने लाऊं। बाकी तो मुझे लगता है dhruv rathee का जवाब elvish Yadav ही है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।